फ्री दे रहे हैं आपको, ये मिल कहाँ से रहा है, ये भी तो पैसा आप लगा के ला रहे होंगे ना। तो ये जो आर्थिक स्थिति, इससे क्या बेहतर होगी भारत की? कई लोगों को हमने देखा है बुलेट से आ रहे हैं और राशन ले जा रहे हैं। एक बीघे खेत है उनको भी राशन मिल रहा है, जिनके पास दस बीघे खेत हैं उनको भी राशन मिल रहा है, जिनके पास एक बिस्वा दो बिस्वा खेत है उनको भी राशन मिल रहा है। पास कितना खेत है, किसकी कितनी इनकम है, ये सब जानकारी अगर सरकार ले ले उसके बाद राशन दे तो बेहतर होगा।
सरकार राशन के साथ साथ तेल भी दे रही रिफाइंड तेल, सोयाबीन तेल और मुफ्त चना, साबुत चना एक किलो और मुफ्त आयोडीन युक्त रिफाइंड नमक एक किलो। ये यहाँ पे लिखा भी गया है, हर मुश्किल में आपका साथ, सोच ईमानदार। इस पे अगर इस तेल की बात करें तो मुफ्त रिफाइंड सोयाबीन तेल है और इसमें एक लीटर का है तो एनर्जी इसमें 900 किलो कैलोरी है। और भी दिया है उत्तर उत्तर प्रदेश खाद्य एवं रसद विभाग, F S S A I का लोगो भी लगा हुआ है। स्वच्छ भारत, एक कदम स्वच्छता की ओर, made in make in India. बाजार में बिक्री हेतु ये नहीं है, तो अगर आपको बाजार में मिले तो इलीगल माना जाएगा। फ्री में सरकार दे रही है और इस पे अपने नारे भी लिखे हैं योगी जी के और मोदी जी का, प्रधानमंत्री जो है और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, उनके फोटो भी लगा हुआ है। इस पर काफ़ी विवाद भी हुआ था कि फोटो लगाएं कि नहीं लगाएं, हालांकि फोटो लगा आ रहा है। और सोच ईमानदार, काम ईमानदार, अच्छी बात है, सरकार जो है राशन दे रही है सभी को। दिक्कत इसमें यह है कि सरकार राशन तो सबको दे रही है, लेकिन
लेकिन दिक्कत इसमें यह है कि जो फ्री राशन मिल रहा है, सब समस्या यह है कि जो लोग पात्र हैं उनको तो मिलना चाहिए। अब जो लोग सक्षम हैं, जिनके घर की आर्थिक स्थिति बहुत बेहतर है, उनको राशन सरकार क्यों दे रही है? कई लोगों को हमने देखा है बुलेट से आ रहे हैं और राशन ले जा रहे हैं। ऐसे लोगों को राशन तो नहीं मिलना चाहिए, लेकिन सरकार सबको दे रही है, वो भी फ्री में दे रही है। और फ्री में हिंदुस्तान में कोई चीज मिलती है तो उसकी वैल्यू तो है नहीं, और फ्री में मिलती है तो लोग यहाँ सोचना बंद कर देते हैं, फ्री की मिल रही है। बुलेट से लोग आ रहे हैं, और भी कोई जो अच्छे स्तर है, जिनके पास एक बीघे खेत है उनको भी राशन मिल रहा है, जिनके पास दस बीघे खेत है उनको भी राशन मिल रहा है, जिनके पास एक बिस्वा दो बिस्वा खेत है उनको भी राशन मिल रहा है। डाटा है सरकार के पास उपलब्ध, खेत कितना है, किसके पास कितना खेत है, किसकी कितनी इनकम है, ये सब जानकारी अगर सरकार ले ले उसके बाद राशन दे तो बेहतर होगा। आप फ्री में राशन दे रहे हैं, अच्छी बात है, देना भी चाहिए, लेकिन सोर्स ऑफ इनकम जो लोगों का ज्यादा है और जो लोग अच्छी इनकम कमा रहे हैं, जिनकी आर्थिक स्थिति बहुत बेहतर है, वो भी राशन ले रहे हैं और राशन लेकर तुरंत कोटेदार के यहाँ से राशन लेके बेच दे रहे हैं बाजार में। उनको क्या जरूरत थी राशन देने की? न जाने कितने लोगों हमने खुद देखा है कि राशन ले जाते हैं और बाजार में बेच देते हैं। छोटे बच्चे तो इस तरह से उत्सुक रहते हैं राशन लेने के लिए कि कोटेदार के यहाँ जाएंगे, राशन लेंगे और बेच आएंगे बाजार में, कुछ पैसा मिल जाएगा उनको। और घर वाले भी कह देते हैं कि जाइए राशन आप लेते आइए, क्योंकि घर वालों की जरूरत है नहीं। तो राशन पैसे ले छोटे बच्चों को मिल जाएगा, वो भी खुश रहते हैं। जो 10, 12, 15, 20, 21 साल के लड़के हैं उनको भी यही कर रहे हैं, ये बाजार में राशन बेच आते हैं। तो सरकार को ये बात जरूर सोचनी चाहिए कि फ्री में राशन उन्हीं को मिले जो पात्र हों, और सरकार के पास डाटा भी है कितना किसको खेत है, किसका, कितना किसके पास खेत है, किसके कितने पास इनकम है, आधार कार्ड लिंक है, सबका सबका डाटा सरकार के पास जब उपलब्ध है तो इतना ज्यादा क्यों फ्री में दिया जा रहा है? और फ्री में उन्हीं को दिया जाए जो उसके पात्र हों। नमक दे रहे हैं आप, तेल दे रहे हैं फ्री में, और चना भी अब दे रहे हैं फ्री, राशन भी फ्री दे रहे हैं। तो जो फ्री दे रहे हैं आपको ये मिल कहाँ से रहा है? ये भी तो पैसा आप लगा के ला रहे होंगे ना। तो ये जो आर्थिक स्थिति, इससे क्या बेहतर होगी भारत की? सरकार को जरूर सोचना चाहिए। और आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, क्या सबको फ्री में राशन मिलना चाहिए? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।